दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने iPhone में सफारी ये जो ब्राउज़र होता है ऐप, इसको कैसे डिसेबल या फिर आप कह सकते हैं हाइड कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले चले जाना है अपने iPhone की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है स्क्रीन टाइम पर। इस पर क्लिक करने पर नया इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको नीचे की साइड स्क्रॉल करना है तो आपको एक ऑप्शन दिखाएगा कंटेंट एंड प्राइवेसी रिस्ट्रिक्शंस का। आप इस पर क्लिक करिए और उस पर क्लिक करने के बाद आप क्लिक करिए यहाँ पर अलाउड ऐप्स पर। अलाउड ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सफारी का एक ऑप्शन दिखाएगा। आप इसको क्लिक करके बंद कर दीजिए। जैसे ही बंद कर देंगे ये डिसेबल हो जाएगा या फिर हाइड हो जाएगा, आप कह सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अभी दिखा रहा है और हमने वहां पे बंद कर दिया ना, तो ये अभी ऑटोमेटिक गायब हो जाएगा। ये देखिए गायब हो गया। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।